हेलो, आज हम जानेंगे 2D इकोकार्डियोग्राम के बारे में। यह टेस्ट क्या होता है, कैसे किया जाता है और क्यों किया जाता है, इसके विषय में कुछ जानकारी मैं आपको दूंगी। 2D इकोकार्डियोग्राम क्या होता है? इस टेस्ट में कार्डियोलॉजिस्ट या रेडियोलॉजिस्ट एक जेल और प्रोब की सहायता से मरीज के दिल की तस्वीरें खींचते हैं। यह टेस्ट कैसे किया जाता है? इस टेस्ट के लिए पेशेंट के कपड़े निकाल के उसे एक बेड पे लटाया जाता है और उसकी छाती पे जेल अप्लाई किया जाता है। उसके बाद कार्डियोलॉजिस्ट एक प्रोब की सहायता से उसके दिल की तस्वीरें खींचते हैं। क्या इस टेस्ट के लिए कुछ खास इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं? इस टेस्ट के लिए पेशेंट को कोई खास इंस्ट्रक्शन नहीं दिया जाता। यह टेस्ट कब किया जाता है? यदि डॉक्टर को यह डाउट हो कि आपको कोई दिल की बीमारी है, जैसे आपके दिल का साइज बड़ा हो गया है या आपके वेल्व में कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आपके हार्ट साउंड्स में कुछ मरमर सुनाई दे रहा हो, इन कंडीशंस में डॉक्टर आपसे इकोकार्डियोग्राम करने के लिए कह सकते हैं। क्या इस टेस्ट में दर्द महसूस होती है? इस टेस्ट में कोई दर्द महसूस नहीं होती। हाँ, कुछ पेशेंट्स को ठंडापन का एहसास हो सकता है जो कि जेल लगाने की वजह से होता है। इस टेस्ट से हमें क्या जानकारी मिलती है? इस टेस्ट से हम दिल का साइज जान सकते हैं, वो बड़ा हुआ है या नहीं। इसके अलावा दिल के सभी वॉल्व्स, उनका साइज हम जान सकते हैं। उसके अलावा हार्ट के चेम्बर्स बड़े हुए हैं या नहीं, इसकी जानकारी भी हमें इकोकार्डियोग्राम से मिल सकती है।